आगामी दिनों में उत्सर प्रदेष के लखनव में सरदार पटेल दिव्यां क्रिकेट का आयाजन किया जाएगा, इस T20 टूर्मेट में छत्विगर् टिम ने भी क्वालिफाइ किया है, इसे के तहाँ छत्र दिव्यां क्रिकेट टिम को लखनव टूर्मेट में शामिल होने रवाना हुई चतिजगर दिव्यांग क्रिकेट एसोसेशन की प्रदिश अध्यक्ष अरुन शिवास्तव ने पूजार चुनकर टीम को चुपकामनाय देती हुई रवाना किया उचर प्रदिश की राजधानी लखनव में आगामी दुनों में T20 दिव्यांग क्रिकेट टूर्नामेंट का आईजन किया जाएगा इस T20 क्रिकेट टूर्नामेंट में चतिजगर की दिव्यांग क्रिकेट टिम भी चैनित की गई है चैनित खिलाडी अपने खेल का जोहर लखनव में दिखाएंगे लखनव रवाना होने के पोर्व दिव्यां क्रिकेट टिम का उत्साहवरधन छतिजगर दिव्यां क्रिकेट एसोसेशन के प्रदेश अध्यक्ष अरुन शिवास्तों ने किया सिक्टर छेश्तित राधाक्रिष्ण मंदीर प्रांगन में मैच आयजित कर उन्होंने खिलाडीयों का उत्साहवरधन किया साथी कीट का वित्रन भी किया खिलाडीयों को प्रदेश अध्यक्ष अरुन शिवास्ता उने शुपकाम नाय दी टीम की जीत के लिए उन्होंने बधाय देते हुए अपनी प्रतिक्रिया दी सर्दार पटेल दिव्धान के साथ में इसको रवानगी कर रहा है मैं चत्रिव्धान किर्केट असोसेशन का अध्यक्ष अरुनकुमार से वास्ता अपनी टीम को बधाय देता हूँ बच्चों से मेरा अन्रोज बस यही है कि इस टूनामेंट में जीवर करके अपने खेलें और अपने आपको प्रदर्सित करें कि क्या दमखम है हमारे में और राज का नाम गौरानगीत करें बहुत बहुत धन्यवाँ यहाँ आपको बता दें कि छतिजगर दिव्यां क्रिकेट एसोसियेशन के प्रदेश अध्यक्ष अरुन शिवास्तव दिव्यां खिलाडियों को लगातार प्रसिक्षन देते हुए उन्हें तयार कर रहे हैं समय समय पर वे खिलाडियों को प्रूच साहित कर उनका आत्म बल बढ़ाते नजर आएंगे बहुत धन्यवाँ दिव्यां क्रिकेट एसोसियेशन के प्रदेश अध्यक्ष अरुन शिवास्तव ने T22 नमेंड में जीत कर प्रदेश को गौराव्मित करने की शुप कामना है दिव्यां क्रिकेट टिम को दी है और साथ ही उन्हें रवाना भी किया ट्रेंडिसीन न्यूस के लिए शाहिन खान की रिपोर्ट